सो, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं मॉनिटर्स के बारे में जो कि आप बाय कर सकते हैं under five thousand. Well budget price range है एंड इसमें मॉनिटर मिलना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन फिर भी काफ़ी लिमिटेड ऑप्शंस आते हैं, लेकिन आते तो ज़रूर है। सो, आज की वीडियो में आपको पूरी क्लैरिटी मिलेगी। So stay tune and will be right back. So आज की वीडियो में ना हम मॉनिटर्स देखने वाले हैं जो कि आप 5000 के अंदर बाय कर सकते हैं, लेकिन इसी के साथ और भी वीडियोस आने वाली हैं जिसमें हम अंडर 10,000 भी देखेंगे एंड उसके बाद भी बाकी प्राइस रेंज में हम मॉनिटर्स देखने वाले हैं। gaming मॉनिटर्स को भी हम देखेंगे। वेल हम इससे पहले बहुत सारी वीडियोस डाल चुके हैं जहाँ पर हमने पीसी कंपोनेंट्स के बारे में बात की है and thank you so much, आप लोगों ने इतना प्यार दिखाया उन वीडियोज़ पर। लेकिन उन वीडियोज़ में एक कॉमन चीज़ रहती थी कि यार तुम मॉनिटर्स के ऊपर भी वीडियो बनाओ, तो here we are with our video. Five thousand से हम शुरुआत कर रहे हैं, इसके बाद हर पाँच हज़ार में आपको एक वीडियो देखने को मिलेगी मॉनिटर्स में। gaming मॉनिटर्स भी कवर करेंगे, इन सब तरह के मॉनिटर्स के ऊपर आपको डिटेल वीडियो मिलेगी। एंड अगर बात करते हैं आज की वीडियो की, तो अंडर 5000 आपको इतने पावरफुल मॉनिटर्स देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन अपनी प्राइस के हिसाब से आपको काफ़ी अच्छी वैल्यू फॉर मनी ये देंगे। सो इस वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं कि क्या स्पेसिफिकेशन ये ऑफर करते हैं। एंड इस वीडियो के एंड तक आपको कुछ भी अच्छा लगे, अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे एंड बाकी वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को भी ऑन कर लेना। एंड स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। So without any further ado let's get started.
So सबसे पहले हमारी लिस्ट में आता है ZEBSTER की तरफ से 15.4 इंच का H D L E D monitor. Well ये ZEBSTER ब्रांड अगर आपको नहीं पता तो ज़ेब्रोनिक्स शायद आपने सुना हो, ज़ेब्रोनिक्स की ही सब ब्रांड है ZEBSTER मॉनिटर की कैटेगरी में। एंड अगर आपको नहीं पता तो ज़ेब्रोनिक्स बहुत ज़्यादा चीज़ें बनाता है gaming कैटेगरीज में भी एंड इन जनरल भी काफ़ी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, उसके कीबोर्ड से लेके हेडफोन से लेके। सो इन जनरल ज़ेब्रोनिक्स काफ़ी फेमस ब्रांड भी है एंड काफ़ी पॉपुलर भी है अपनी चीज़ों को लेके। तो डेफिनेटली आपको एक अच्छा प्रोडक्ट देखने को मिलता है ज़ेब्रोनिक्स की तरफ से। स्क्रीन साइज़ की बात करते हैं, 15.4 इंच का आपको यहाँ पर डिस्प्ले देखने को मिलता है। अगर इसकी रेजोल्यूशन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 1280 इंटू एट हंड्रेड की रेजोल्यूशन देखने को मिलती है, जो कि 15.4 इंच डिस्प्ले के हिसाब से काफ़ी सही रहने वाली है। एंड ओवरऑल जो यहाँ पर कलर भी है 16 मिलियन के आसपास आपको कलर एक्यूरेसी देखने को मिलती है। एंड अगर हम इसके रिस्पॉन्स टाइम की बात करते हैं तो वो रहने वाला है 5 मिली सेकेंड, जो कि नॉर्मल रहता है मॉनिटर्स में इस प्राइस रेंज। एंड बात करते हैं अगर कनेक्टिविटी की, तो यहाँ पर आपको V G A plus H D M I दोनों की ही कनेक्टिविटी देखने को मिलती है, जो कि एक अच्छी चीज़ है, बिकॉज काफ़ी मॉनिटर्स आते हैं अंडर 5000 जहाँ पर सिर्फ आपको एक ही कनेक्टिविटी देखने को मिलती है, जिसकी वजह से काफ़ी लिमिटेशन सी हो जाती है यार, टू बी वेरी ऑनेस्ट। आप हर चीज़ में आपको H D M I port अगर ना मिले तो काफ़ी दिक्कत हो जाती है। अगर आपको अपने लैपटॉप से इसे कनेक्ट करना है, आपको वही यार कनेक्टर लेना पड़ेगा अलग से। सो यहाँ पर वो आपको वो चीज़ फेस नहीं करनी पड़ेगी। V G A port and H D M I port दोनों ही आपको देखने को मिलता है। साथ ही में
एंड वेल टेक पे वीडियोस डालते डालते हमें काफ़ी कमेंट्स आते थे जहाँ पर आप लोग कहते थे कि यार तुम कैसे Video Editing करते हो, कैसे अपनी एनिमेशंस बनाते हो, ग्राफिक्स बनाते हो, उन सब के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन हमें भी दो। तो इसके लिए हमने एक नया चैनल ओपन किया डू क्रिएटिव के नाम से, जहाँ पर हम सब चीज़ें आपको सिखा रहे हैं। एंड काफ़ी सारी वीडियोज़ वहाँ पर ऑलरेडी अपलोड हो चुकी हैं।
एडोबी प्रीमियर प्रो के बारे में हो या फिर आपकी ऑडियो को आप कैसे फिक्स कर सकते हो, ऐसी काफ़ी सारी वीडियोज़ वहाँ पर ऑलरेडी अपलोड हो गई हैं। सो अगर आप कंटेंट क्रिएशन की फील्ड में आना चाहते हो, डू क्रिएटिव का लिंक आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। आप डायरेक्टली वहाँ से क्लिक करके डू क्रिएटिव पे जा सकते हैं, जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं उस चैनल को एंड सर्च भी कर सकते हैं एंड अपना फीडबैक ज़रूर दें हमें, यहाँ पर भी दे सकते हैं एंड उस चैनल पर जाके भी दे सकते हैं। सो ज़रूर जाके डू क्रिएटिव को चेक करें। बाकी वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
अगर इसकी प्राइस की बात करते हैं तो यहाँ पर as you can see four thousand four hundred के आसपास इसकी प्राइसिंग आपको देखने को मिलती है, जो इसे काफ़ी रीजनेबल बना देती है अपने प्राइस के हिसाब से। एंड स्पेसिफिकेशन काफ़ी बैलेंस ही है यार इसकी, एंड ओवरऑल जो डिस्प्ले है इन अ लॉन्ग रन काफ़ी वैल्यू फॉर मनी रहने वाला है आपके लिए। एंड इससे पहले हम अपने नेक्स्ट Monitor पे जाएं जो कि हमारा फाइनल Monitor भी रहने वाला है। मैंने इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ दो ही मॉनिटर्स को इंक्लूड किया है। क्यों किया है? बिकॉज अंडर 5000 आपको मॉनिटर्स देखने को नहीं मिलते इतने अच्छे जो आपको वैल्यू फॉर मनी रहेंगे। अब इस वीडियो को देखने के बाद कितनी भी रिसर्च कर लो, कितनी भी वेबसाइट्स पे चले जाओ, आउट ऑफ स्टॉक्स एंड पता नहीं मार्च मार्च के मॉनिटर्स को उन्होंने अपनी लिस्ट में डाला हुआ है। एंड अगर आप उनके रिव्यूज़ भी स्टडी करोगे तो इतनी ज़्यादा गालियाँ पड़ी होती हैं उन मॉनिटर्स को। तो डेफिनेटली आप उनको अवॉइड करने की कोशिश करो, बिकॉज आप उसकी स्पेसिफिकेशन देके शायद उस पर पैसा लगा दो, बट अगर इन अ लॉन्ग रन में बात करूँ तो वो वैल्यू फॉर मनी नहीं रहेंगे। सो इसीलिए मैंने भी यार just for the sake of video कि हम पाँच मॉनिटर्स दिखा रहे हैं, चार मॉनिटर्स दिखा रहे हैं, ऐसा मैंने बाकी मॉनिटर्स को कवर नहीं किया। जो मुझे वैल्यू फॉर मनी लगे मैंने उन्हीं को इस वीडियो में कवर किया है। एंड फॉर श्योर आपको ये मॉनिटर्स काफ़ी सही लगेंगे in a long run. And final हमारी लिस्ट में आता है फ्रंटेक की तरफ से। ये एक 19 इंच Monitor रहने वाला है, बहुत ही अच्छा Monitor है। अगर आप बात करना चाहते हैं एक बड़ा डिस्प्ले आपको लेना है 19 इंच के आसपास, तो डेफिनेटली ये Monitor के साथ आप जा सकते हैं। फटाफट से इसकी स्पेसिफिकेशन देखते हैं। तो सबसे पहले तो हम रेजोल्यूशन की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको फोर्टीन फोर्टीन टू नाइन हंड्रेड की रेजोल्यूशन देखने को मिलती है, विच इज़ अगेन 19 इंच के हिसाब से काफ़ी सही रहेगी। वहाँ पर आपको थोड़ी सी कम रेजोल्यूशन देखने को मिल रही थी, बट वहाँ पर हमारा डिस्प्ले भी छोटा था, सो यहाँ पर उस हिसाब से आपको काफ़ी अच्छी रेजोल्यूशन देखने को मिलती है। ब्राइटनेस भी यहाँ पर काफ़ी सही रहने वाली है, टू फिफ्टी निट्स के आसपास आपको यहाँ पर ब्राइटनेस देखने को मिलती है, तो रीजनेबल ब्राइट रहने वाला है ये डिस्प्ले। अगर बात करते हैं रिस्पॉन्स टाइम की, तो यहाँ पर आपको टू मिली सेकेंड का रिस्पॉन्स टाइम देखने को मिलता है, विच इज़ ग्रेट. अगर आप gaming वेमिंग भी करते हैं, अगर आप Video Editing भी करते हैं, सो इन जनरल आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स टाइम देखने को मिलता है। एंड पावर कंजप्शन की बात करते हैं तो ट्वेंटी सिक्स वॉट की मैक्सिमम पावर ये कंज्यूम करता है। एंड डिस्प्ले कवर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 16.7 मिलियन कलर्स की एक्यूरेसी देखने को मिलती है, which is great, to be very honest great. 5000 के आसपास आपको ये चीज़ मिल रही है। एंड कनेक्टिविटी की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको HDMI की कनेक्टिविटी भी मिलेगी एंड VGA की कनेक्टिविटी भी मिलेगी। साथ ही में यहाँ पर आपको ऑडियो जैक भी देखने को मिलता है थ्री पॉइंट फाइव एम एम का, तो जस्ट इन केस आपको डायरेक्टली ऑडियो सुननी है तो वो भी आप यहाँ पर कर पाएंगे, जो कि इसे काफ़ी अच्छा बना देता है। साथ ही में यहाँ पर आपको स्पीकर भी देखने को मिलता है फ्रंट साइड में, तो वो भी इसे और ज़्यादा अच्छा बना देता है, बिकॉज आपको यहाँ पर स्पीकर इनबिल्ट भी मिलते हैं। आई नो इतनी ज़्यादा अच्छी साउंड आपको नहीं देखने को मिलेगी, बट रीजनेबल साउंड रहने वाली है इसकी। अगर बात करते हैं साथ ही में ये डिस्प्ले, तो ये एक टी एफ टी डिस्प्ले रहने वाला है। एंड अगर इस Monitor के फ्रंट की प्राइसिंग की बात करें तो five thousand three hundred रहने वाली है, इसीलिए हमने इसको अपनी लिस्ट में फर्स्ट नंबर पे रखा है बिकॉज प्राइसिंग के हिसाब से काफ़ी अच्छी आपको वैल्यू फॉर मनी दे रहा है। यहाँ पर आपको साइज़ भी बड़ा देखने को मिलता है monitor का एंड प्लस यहाँ पर स्पेसिफिकेशन भी काफ़ी बैलेंस्ड है, तो डेफिनेटली आप इसके साथ जा सकते हैं। दोनों ही मॉनिटर्स मुझे काफ़ी सही लगे। यहाँ पर आपको हज़ार रुपये के आसपास का फ़र्क देखने को मिलता है, सो जो भी आपका बजट है उसके हिसाब से आप इन्हें चूज़ कर सकते हैं। बाकी हमारी टेन थाउजेंड एंड फिफ्टीन थाउजेंड पे भी वीडियो अपलोड हो चुकी होगी। अगर आप इस वीडियो को एक महीने के बाद देख रहे हैं, अगर आप इस वीडियो को जस्ट अभी देख रहे हैं जब ये अपलोड हुई है, तो विद इन अ वीक वो वीडियोस भी अपलोड हो जाएंगी। एंड डेफिनेटली आप हमारी पूरी प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा।
इतना था इस वाली वीडियो के लिए। I know आप पहले ऐसा हो सकता है कि आप में से काफ़ी लोगों ने इन मॉनिटर्स के नेम भी ना सुने हो, आपको अब लग रहा होगा कि इन्हें बाई किया जा भी सकता है अंडर फाइव थाउजेंड या नहीं। वेल अंडर फाइव थाउजेंड आपको इतने ऑप्शंस नहीं देखने को मिलते, लेकिन जो ये ऑप्शंस मैंने आपको दिखाए हैं ये काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है। एंड ओवरऑल मैंने रिव्यूज़ भी स्टडी किए हैं, जो इनकी स्पेसिफिकेशन है अपनी प्राइस के हिसाब से काफ़ी सही है। सो आप डेफिनेटली इनके साथ जा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको। एंड सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। साथ ही में आप हमारी वेबसाइट को भी ज़रूर चेक करें, रोलरअप डॉट इन, वहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे आर्टिकल्स देखने को मिल जाएंगे अलग अलग टॉपिक्स पे, स्मार्टफोन्स पे या फिर पीसी की कंपोनेंट्स पे भी। आप हमारी प्लेलिस्ट को भी जरूर चेक करें जो कि हमने पीसी बिल्ड पे बना रखी है। साथ ही में डू क्रिएटिव को भी सब्सक्राइब करना, अगर आप कंटेंट क्रिएशन की फील्ड में आना चाहते हैं तो आपके लिए वो चैनल काफ़ी सही रहेगा। एंड वहाँ पर काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं, सो I hope आप वो वीडियोस इंजॉय करेंगे। बाकी अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी हेल्पफुल लगा तो इसे लाइक कर देना, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना एंड शेयर कर सकते हैं। एंड मैं मिलता हूँ आपको ऐसी नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then take care.